Hey guys, welcome to my channel Somya tarot card reading. और इस वक्त जो है वो मैं जनरल टैरोट card reading करने जा रही हूँ आपके लिए। टाइमलेस भी है ये रीडिंग और मैं इसमें आपको राशियाँ भी बताऊँगी। पॉजिटिव होकर मेरी टैरो card reading को देखिए ताकि एनर्जी जो है वो आपके साथ कनेक्ट हो। आपके पर्सन की लाइफ में इस वक्त आपके लिए क्या होगा, क्या चेंजेस होंगे, चेक करने वाली हूँ मैं। चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट्स ज़रूर कर लीजिएगा। और मैं आपको हीलिंग सेंड करूंगी ताकि आपकी एनर्जी जो है वो पॉजिटिव हो जाए। और अगर आप इस वक्त अपने पर्सन का नाम लेकर इस रीडिंग को देखेंगे तो ज़्यादा अच्छे से आपको एनर्जीज कनेक्ट होगी। तो चलिए चेक कर लेते हैं कि क्या एनर्जीज़ है आपके पर्सन की, उनके मन में आपको लेकर क्या फीलिंग्स और क्या भावनाएं जो है उनके मन में आपको लेकर है। तो सबसे पहले मैं आपको हीलिंग सेंड करूंगी, लेकिन उससे पहले मैं बोलूँगी आपको कि फेसबुक और instagram पर मैं बिल्कुल भी नहीं हूँ। तो फेसबुक और instagram पर मेरे नाम से कोई भी आईडी या कोई भी पेज नहीं है, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें। जब भी आपको मुझसे बात करनी है या फिर आपको जब भी अपॉइंटमेंट लेना है रीडिंग के रिगार्डिंग, तो मेरा नंबर जो है वो आप नोट कर सकते हैं, 9540119650। रिपीट कर देती हूँ मैं नंबर 9540119650। इस नंबर पर सिर्फ मैसेज करके आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए इस वक्त सबसे पहले मैं आपको हीलिंग सेंड करूंगी। तो हीलिंग मैंने आपको सेंड कर दी है। एनर्जीज जो है वो इस वक्त की जो ऊर्जा है वो आपकी काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव हो गई होगी। तो चलिए टैरो कार्ड को ले लेते हैं और टैरो कार्ड से देखेंगे कि आने वाले वक्त में क्या चेंजेस हैं आपकी लाइफ में और आपके रिलेशनशिप में क्या चेंजेस होंगे, क्या कुछ होगा। चलिए कार्ड ले लेते हैं, एनर्जीज को जो है वो चेक करेंगे कि क्या एनर्जीज हैं, क्या ऊर्जाएं हैं इस वक्त आपके रिश्ते में। तो फाइव ऑफ वैंड्स का कार्ड है। वैंड्स एक स्ट्रॉन्ग एनर्जी को रिप्रेजेंट करते हैं और यहाँ पर ये जो वैंड्स है वो यहाँ पर ये भी कह रहे हैं कि आपके रिलेशनशिप में आपके पार्टनर की तरफ से काफ़ी ज़्यादा कोशिशें की जा रही हैं आपके रिश्ते को लेकर, ठीक है। वैंड्स है तो स्ट्रॉन्ग एनर्जीज है। मैं आपको बोलूँगी कि किस्मत आपको फिर एक मौका देगी, ठीक है। ऐसा लग रहा है कार्ड को देखकर, जो एनर्जीज़ को मैं यहाँ पर देख रही हूँ कार्ड में एनर्जीज़ को, कि आपके रिलेशनशिप में इस वक्त अगर नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है, अगेन वेंट्स आया है, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है और बहुत लंबे टाइम से ये नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन आप अगर फेस कर रहे हो तो किस्मत जो है वो आपको एक और मौका देगी और कहीं ना कहीं आपका जो रिश्ता है वो दोबारा से एक दूसरे के साथ कनेक्ट होगा। वेंट्स है तो कहीं ना कहीं एक स्ट्रॉन्ग एनर्जीज को भी रिप्रेजेंट कर रहे हैं वेंट्स, और कहीं ना कहीं आगे की ऊर्जा को भी ये वेंट्स बता रहे हैं। इस वक्त ऐसा लग रहा है कार्ड को देखकर कि जैसे आपके जीवन में बदलाव भी आ रहा है, लेकिन कुछ नकारात्मक ऊर्जाएं भी हैं आपके साथ जो है वो जुड़ी हुई हैं और नकारात्मक ऊर्जाओं की वजह से आपसे आपकी चीज़ें, आपका रिश्ता हो, आपका करियर हो या फिर आपकी प्रोग्रेस को कोई छीन रहा है या फिर कोई आपसे दूर उनको कर रहा है। तो अगर ऐसी चीज़ें हैं तो थोड़ा सावधान रहें, अवेयर रहें, क्योंकि आपके आसपास कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं, आपके आसपास पीठ पीछे कुछ ऐसे शत्रु हो सकते हैं जो कि ये चाहते हैं कि आप प्रोग्रेस ना कर पाएँ, ठीक है, या फिर आपका मन जो है वो भटकाते रहें, या फिर आपके रिलेशनशिप में कुछ लोग ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा आपके पीठ पीछे जो है वो ऐसा काम कर रहे हैं जिससे आपके रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स हो। इस वक्त मैं आपकी जो ऊर्जा को देख रही हूँ उसके हिसाब से जो राशियाँ मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही हैं, तो राशियाँ मुझे यहाँ पर जो मिल रही हैं, मेष राशि मिल रही है, मीन है, टॉरस है, स्कॉर्पियो है, पाइसेस है, कुंभ है, मकर है, मकर राशि, कैप्रिकॉन और लिब्रा है, धनु है। तो ये राशियाँ मुझे यहाँ पर इस वक्त आपके रिलेशनशिप में जुड़ती हुई दिखाई दे रही हैं, ठीक है। इस राशि के पर्सन आपके साथ हो सकते हैं। देखो एक चीज़ मैं बोलूँगी कि नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन तो आपका मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है, बट नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में ऐसा लग रहा है कार्ड को देख कर के जैसे आपके जो पर्सन है ना बहुत ज़्यादा एक तो एफर्ट्स कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि वेंट्स है तो मुझे जहाँ तक लग रहा है कि अगर नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है आपका लंबे टाइम से चल रहा है तो तकरीबन ये नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन, ठीक है, आपका ख़त्म होता हुआ दिखाई दे रहा है। मतलब एनर्जी जो है वो चेंज होती हुई दिख रही है, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन ख़त्म होता हुआ दिख रहा है। बहुत जल्द आपके पर्सन का आपके साथ कांटेक्ट हो सकता है। एनर्जीज इतनी तेज़ी से यहाँ पर स्ट्रॉन्ग एनर्जीज जो है वो मिल रही है मुझे, ठीक है। तो आपके पर्सन का कांटेक्ट हो सकता है आपके साथ और आपके पर्सन जो है वो आपके साथ दोबारा से कांटेक्ट में आ सकते हैं। अच्छा, अचानक से कुछ चीज़ें परिवर्तन भी यहाँ पर होते हुए दिख रहे हैं। देखो पहले चीज़ तो मैं बोलूँगी कि अगर ब्लॉक बहुत लंबे टाइम से आपके पर्सन ने करके रखा हुआ है, बिल्कुल भी आपसे नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में है, तो आपके पर्सन इस वक्त मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको अनब्लॉक तो करना चाहते हैं, लेकिन थर्ड पार्टी की वजह से वो आपको अनब्लॉक नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, क्योंकि थर्ड पार्टी जो है वो काफ़ी ज़्यादा एक्टिव है आपके रिश्ते में और ये जो थर्ड पर्सन दिख रहा है ये कहीं ना कहीं नहीं चाहता है कि आपका जो रिश्ता है वो जुड़े या फिर आपके रिलेशनशिप में आपका पर्सन जो है वो आपको कांटेक्ट करे, आपके साथ बात करे, तो ये चीज़ भी यहाँ पर दिख रही है।
मैरिज को लेकर मुझे लेकिन पॉसिबिलिटीज़ बनी हुई है, तो अगले 3 से 4 महीने में मैरिज के चांसेस दिख रहे हैं, ठीक है। अगर आप मैरिज के लिए इस रीडिंग को देख रहे हैं तो मैरिज के चांसेस दिख रहे हैं। वहीं पर कुछ न्यू बिगनिंग्स दिख रही हैं, ठीक है। अगर आपके लाइफ में, ठीक है, कोई ऐसा पर्सन है जो कि आपको लग रहा है कि अभी तक उन्होंने नहीं बोला है या फिर कांटेक्ट नहीं किया है, या फिर कोई नया पर्सन आप अपनी लाइफ में चाहते हो, है ना, और बहुत लंबे टाइम से कोई ऐसा पर्सन है जिसे आप बहुत ज़्यादा पसंद करते हो, लेकिन वो पर्सन आपके साथ कांटेक्ट में नहीं है या फिर आपकी फीलिंग्स को नहीं सुन रहे हैं, नहीं समझ रहे हैं, तो वो पर्सन के दिल में जो फीलिंग्स चल रही हैं आपके लिए, वो फीलिंग्स बहुत तेज़ी से अच्छी दिखाई दे रही, पॉजिटिव दिख रही हैं आपके लिए, ठीक है। आपकी लाइफ में कोई नया पर्सन भी आ सकता है, पास्ट का कोई पर्सन भी आपके लाइफ में लौटता हुआ दिखाई दे रहा है। अच्छा, वर्तमान टाइम में जो प्रेजेंट टाइम आपका चल रहा है उसमें जो पर्सन है जिसके साथ आप कांटेक्ट में हो, ठीक है, ये पर्सन आपके लाइफ में लौट कर आ रहे हैं, क्योंकि पास्ट का रिलेशनशिप है इनके साथ आपका और ट्विन फ्लेम जर्नी में आप हो, ठीक है। तो ये पर्सन आपको कांटेक्ट करेंगे क्योंकि इनकी एनर्जीज यहाँ पर आपके लिए दिख रही है, एनर्जीज आपके साथ कनेक्ट हो रही है। हालांकि thirdparty situation है, लेकिन फिर भी ये आपसे रियूनियन चाहते हैं। और अगर आप ये सोच रहे हो अगले कुछ दिन में कि भाई मूव ऑन कर लें, शायद ये नहीं लौट कर आएंगे, तो मैं आपको बोलूँगी कि नहीं, मूव ऑन नहीं कीजिए। एनर्जीज यहाँ पर मेरे को दिख रही है, it means कहीं ना कहीं जो पर्सन है वो यहाँ पर कांटेक्ट करेंगे। ये पर्सन क्या है ना कि आपको लेकर सोचते बहुत ज़्यादा है, इनकी फीलिंग बहुत तेज़ी से आपकी तरफ आ रही है, इमोशनल बहुत है। आप लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में हो सकते हो, सेम प्लेस पर भी आप हो सकते हो, ठीक है। इनके साथ करियर को लेकर मुझे लग रहा है कुछ फाइनेंशियल प्रॉब्लम हो सकता है कि आप में से कुछ लोग ऐसे हैं जो फाइनेंशियल प्रॉब्लम अगर आप फेस कर रहे हो, तो यहाँ पर मैं बोलूँगी आपको कि या फिर आप गवर्नमेंट जॉब चाह रहे हो बहुत टाइम से, गवर्नमेंट जॉब में प्रॉब्लम्स, तो यहाँ पर मुझे गवर्नमेंट जॉब का योग दिखाई दे रहा है। और यहाँ पर मैं आपको बोलूँगी कि सूर्य की उपासना कीजिए ताकि जो भी आपके ग्रह हैं वो बैलेंस में आए, और जिस तरीके से मैं आपकी देख रही हूँ ऊर्जा आपके जॉब के लिए, आपके करियर के लिए, वो और बेहतर होकर आए, ठीक है। और अगर आप किसी गवर्नमेंट जॉब की इस समय तैयारी कर रहे हो और अगले 2 से 3 महीने में आपका एग्ज़ाम है, तो मैं आपको बोलूँगी कि आपका जो एग्ज़ाम है वो क्लियर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर जो कार्ड है उस बहुत ही स्ट्रॉन्ग है करियर को लेकर, ठीक है। और अगर किसी कोई नई कंपनी में आप ज्वाइन करना चाह रहे हो या फिर जॉब चेंज करना चाह रहे हो, तो मैं आपको बोलूँगी कि अभी थोड़ा सा रुक जाएं, ठीक है, अभी रुक जाएं। जब भी आपको रीडिंग मिलेगी उससे करीब 1.5 महीने का टाइम, यानी कि 1 महीना ऊपर निकल जाने दीजिए आप, ठीक है। 2 महीने भी कंप्लीट नहीं बोलूँगी, आप 1 से 1.5 महीना, यानी कि 45 डेज़ का जो टाइम मेरे को दिख रहा है उसमें आप का जो समय है करियर के लिए अच्छा दिख रहा है, ठीक है। उस टाइम पर हो सकता है कि आप जो आप जॉब वगैरह के लिए सर्च कर रहे हो वो जॉब भी आपको मिल जाए। फाइनेंशियल अगर आपने किसी को दे रखा है अपना, किसी को पैसे दे रखे हैं, या इस वक्त आप मेरी रीडिंग को देख रहे हो, या फाइनेंशियल बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आपको हो रही है इस वक्त, तो मैं आपको बोलूँगी कि फाइनेंशियल कंडीशन जो है वो आपकी इस वक्त तो वीक हो रही है, लेकिन आगे आने वाला समय जो है ना वो आपके लिए ग्रो अच्छा टाइम दिखाई दे रहा है करियर को लेकर, ठीक है। सूर्य की उपासना जरूर कीजिएगा अगर आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हो, या फिर आपको लगता है कि 2 से 3 महीने में आपका एग्ज़ाम है, क्लियर करना है आपको, तो आप तैयारी ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। ये चीज़ मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। शादी को लेकर भी मुझे अच्छी ऊर्जा दिखाई दे रही है। शादी फिक्स नहीं हो रही है अगर आपकी, और बहुत लंबे टाइम से आपको लग रहा है कि मैरिज फिक्स नहीं हो रही है, तो मैं यहाँ पर बोलूँगी कि समय जो है वो आपका अच्छा आ रहा है और मैं इस टाइम पर मैरिज जो है आपकी फिक्स हो सकती है। मैंने आपको बोला अभी जस्ट कि कोई नया पर्सन आपकी लाइफ में अचानक से आ सकता है, तो यहाँ पर इस तरीके से मुझे नया पर्सन भी आपकी लाइफ में आते हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन कहीं कहीं कोई पास्ट का पर्सन है जो कि बहुत तेज़ी से आपकी लाइफ में मुझे आते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो कोई पास्ट का पर्सन है जो जिसके साथ कांटेक्ट हुआ है और बहुत दिनों तक आपके साथ उनका कांटेक्ट भी रहा है, लेकिन सडन वो पर्सन जो है वो आपकी लाइफ से चले गए थे। ऐसा कोई पर्सन अगर है तो वो दोबारा से आपकी लाइफ में वापस आ रहे हैं। दूसरी चीज़, ये पर्सन जब भी आएंगे आपके लाइफ में तो कहीं ना कहीं कुछ ऐसी चीज़ें लेकर आएंगे, अपने साथ कोई ऐसी खुशी लेकर आएंगे जिससे आपकी लाइफ में बहुत अच्छी चेंजेस जो है वो आपको देखने को मिलेंगे। इस वक्त आपके पर्सन की जो मुझे सबसे ज़्यादा एनर्जीज लग रही है वो एनर्जीज यहाँ पर उनकी फीलिंग सैड लग रही है आपको लेकर, ठीक है। एनर्जीज जो वाइब्रेट मुझे कर रही हैं वो बहुत ज़्यादा मतलब सैड एनर्जीज में, अगर उन्हें ब्लॉक करके रखा हुआ है आपके पर्सन ने और बहुत लंबे टाइम से उन्होंने ब्लॉक किया है और बिल्कुल आपको इग्नोर कर रहे हैं, तो it means कहीं ना कहीं थर्ड पार्टी सिचुएशन है आपके रिलेशनशिप में। तो थर्ड पार्टी से थोड़ा सावधान रहें, क्योंकि आपके पर्सन की जो एनर्जीज है उसके हिसाब से मैं देख रही हूँ कि आपके पर्सन की फीलिंग्स तो आपके लिए अच्छी दिख रही है, लेकिन थर्ड पार्टी सिचुएशन आपके रिलेशनशिप को पूरी तरीके से डिस्टर्ब करने में लगी हुई है। साइलेंस है अगर आपके पार्टनर, ठीक है, साइलेंस है अगर आपके पर्सन किसी बात को लेकर नाराज़ हैं, साइलेंस है, तो अब आपके रिश्ते में अगर ऐसा सिचुएशन है कि चुप है, वो बात ही नहीं कर रहे हैं, साइलेंस होकर रह गए हैं, नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में है, तो बहुत जल्द ये नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन ख़त्म होने वाला है। ट्रस्ट का कार्ड है जो कि आपको ये गाइड कर रहा है कि आपका समय रिश्ते को लेकर काफ़ी अच्छा होने वाला है, ठीक है।
सो शेयरिंग का कार्ड है, आपके पर्सन आपको आपके साथ कुछ अपनी फीलिंग को शेयर कर सकते हैं। बहुत जल्द कुछ ऐसा हो सकता है जिसमें वो अपनी सारी ही चीज़ों को जो है वो बातों को शेयर करें, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन की भी वजह बताएं, और अगर फैमिली की तरफ से उनका रिश्ता कहीं और करवा दिया गया है तो उसका भी सच बताएं, क्योंकि आपके पर्सन जहाँ तक मुझे दिखाई दे रहा है वो आपसे दूर नहीं जाना चाहते हैं और नहीं जाएंगे। और अगर ये जा चुके हैं ना तो ये पर्सन के साथ आपका रियूनियन कोई नहीं रोक सकता, ये चीज़ मैं यकीन के साथ कह रही हूँ, क्योंकि इस वक्त जो एनर्जीज़ मुझे आ रही है, जो मुझे मिल रही है, वो आपके रियूनियन की एनर्जीज़ मिल रही है। ठीक है, तो काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल एनर्जीज़ है। सो गाइज I hope से कनेक्ट की होगी मेरी ये रीडिंग। और अगर आप मुझसे बात करना चाहें तो नंबर नोट कर सकते हैं 9540119650। And take care, bye bye.